Hello friends, welcome to my YouTube channel. देखिए आज मैं जो है FruitPlant में वाटरिंग विंटर में किस तरीके से की जाती है, समर में करते हैं उसका भी हमें जिस तरीके से ध्यान रखते हैं, सेम विंटर में भी हमें ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। देखिए अब सनलाइट धीरे धीरे कम होती जा रही है। आज मेरे वीडियो में भी इतनी लाइट नहीं होगी क्योंकि दो दिन से जो है बिल्कुल भी सनलाइट नहीं है। दिल्ली की मैं बात कर रही हूँ, मोस्टली सभी जगह इस तरीके का मौसम अब चल नॉर्थ इंडिया में चालू हो जाता है। तो वाटरिंग का स्पेशल ध्यान रखना ज़रूरी है। ज़्यादा वाटरिंग करेंगे तो आपके FruitPlant को भी जो है फंगस का इन्फेक्शन हो सकता है। देखिए मैं हमेशा ये बात कहती हूँ, जब हम गमले में FruitPlant लगाते हैं और ज़मीन में FruitPlant लगाते हैं, दोनों में डिफरेंस है, तो हमें ध्यान रखना ज़रूरी है। एक तो अपने पॉट का जब भी आप कोई FruitPlant ग्रो कर रहे हैं या कोई भी प्लांट लगाते हैं तो ड्रेनेज सिस्टम को बेस्ट रखें। किसी ने मुझसे वीडियो में पूछा था कि बारिश में हमारे प्लांट्स को जो है फंगल इन्फेक्शन हो सकता है। देखिए अगर आप अपने FruitPlant का जो पॉट का ड्रेनेज सिस्टम बेस्ट रखेंगे तो इस तरीके की कोई प्रॉब्लम नहीं आती। कुछ चीज़ें मैं इसमें शेयर करूँगी कि वाटरिंग किस तरीके से आपको करनी है, तो ये और कुछ लोगों के क्वेश्चंस हैं उनके भी इस वीडियो में आंसर देने की कोशिश करूँगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। देखिए फ्रेंड्स, आज जो मेरा टॉपिक है वाटरिंग पर है। जिस तरीके से समर में हम अपने प्लांट की वाटरिंग का ध्यान रखते हैं, उसी तरीके से विंटर में भी हमें स्पेशल केयर करनी होगी। देखिए जो FruitPlant है, समर में भी मैं जब अपने FruitPlant को, मेरे यहाँ जैसे 28 प्लांट हो गए हैं, तो मैं जब इन्हें लगा रखा है तो मैं समर में भी इन्हें इतनी पानी की ज़रूरत नहीं होती जितने अदर प्लांट्स को, वेजिटेबल्स को और जो हमारे फ्लावर प्लांट होते हैं उन्हें पानी की ज़रूरत होती है, क्योंकि बहुत हार्डी प्लांट होते हैं। तो मोस्टली देखिए जब आपको पानी कब देना है एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है और कब सही समय पर पानी देना बहुत ज़रूरी है। देखिए मेरे मैंगो का प्लांट है, इसमें इस समय फ्लावरिंग स्टेज पर भी है और ये देखिए फ्रूटिंग स्टेज पर भी है। तो मुझे अभी लगभग इसे पानी, देखिए छोटे-छोटे फ्रूट बनना भी स्टार्ट हो गए हैं। तो इसको हमें पानी कब देना है, जब मेरी थोड़ी ये सॉइल बिल्कुल सूखने लगेगी तभी हमें इसे वाटरिंग करनी है। बहुत ज़्यादा वाटरिंग नहीं करनी है क्योंकि धीरे-धीरे जो है सनलाइट अब कम होती जा रही है तो पानी भी कम सूखता है। तो पानी हमें इस अकॉर्डिंग देना है। वैसे भी हमेशा ही हम इस चीज़ का ध्यान रखते हैं, लेकिन विंटर में टाइम ड्यूरेशन हमारा बढ़ जाता है। जैसे गर्मियों में हमें डेली वाटरिंग करनी होती है, सुबह भी शाम भी, पर सर्दियों में हमें 3 से 4 दिन भी लग सकते हैं। अगर मान के चलिए सनलाइट बिल्कुल नहीं आए एक वीक, तो आप देखेंगे एक एक वीक तक हमें पानी देने की ज़रूरत नहीं होती है। तो आप इस काम को ना करें कि प्लांट्स को पानी, अक्सर हम जो गलती करते हैं कि हम देखते हैं कि एक प्लांट में पानी नहीं तो हम सभी प्लांट को जो है वाटरिंग कर देते हैं। तो अभी देखिए मेरी जो सॉइल है बिल्कुल गीली है, तो मुझे नहीं लगता 3 से 4 दिन 5 दिन हो सकता है, अगर टेम्परेचर इसी तरीके से रहा तो अभी इसे कई दिनों तक पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखिए हमारे जो FruitPlant हैं कुछ इस तरीके से हैं जो इस समय डोरमेंसी पीरियड में है, जैसे हमारी ग्रेप वाइन।
ये देखिए, इसमें धीरे धीरे सारी लीव्स येलो होकर आपकी गिरना स्टार्ट हो जाएंगी, तो आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। देखिए सारी लीव्स, अब देखिए जब धीरे धीरे इसकी लीव्स, अभी तो मैं नोटिस कर रही थी जब इसमें सनलाइट काफ़ी अच्छी थी तो मुझे डेली इसकी वाटरिंग करनी पड़ रही थी, लेकिन अब इसमें धीरे धीरे जब सारी लीव्स गिर जाएंगी तो एक एक वीक तक इसे वाटरिंग की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें। ये भी नहीं है कि आप इसे पानी ही ना दें, पानी नहीं देंगे तो आपका प्लांट जो है मर जाएगा। जब मेरी सॉइल बिल्कुल सूख जाएगी तभी हम जो है इसे वाटरिंग करेंगे। दूसरा एक चीज़ ये भी है कि जब फर्टिलाइज़र का भी आपको इसी तरीके से थोड़ा सा ध्यान रखना है कि जो प्लांट आपका रेस्टिंग पीरियड में है उसे फर्टिलाइज़र भी कम से कम प्रोवाइड कराएं। देखिए फ्रेंड्स, ये जो है मेरा कैक्टस का प्लांट है, ड्रैगन फ्रूट का। और वैसे भी ड्रैगन फ्रूट के प्लांट को बहुत कम वाटरिंग की ज़रूरत होती है, समर में भी कम ही ज़रूरत होती है, विंटर में तो स्पेशली इसका ध्यान रखें। मैंने लगभग शायद दस दिन हो गए इसकी वाटरिंग नहीं की है, तो इसलिए आप इसका ध्यान रखें कि इसे बहुत ज़्यादा वाटरिंग ना करें। जब बिल्कुल सॉइल सूखने लगे तभी वाटरिंग करें। अगर इसे एक दो दिन पानी नहीं मिलेगा तो इसका काम चल जाएगा, इसके अंदर जो वाटर होता है उससे ये अपना फूड ले लेता है, पानी ले लेता है। तो आप पानी ज़्यादा देकर शायद इसे मार देंगे, कम से ये नहीं मरेगा। तो fruitplant के लिए बहुत हार्डी होते हैं, पानी का सही समय पर देना बहुत ज़रूरी है। और देखिए पानी अब आप इस समय आ, कभी भी दे सकते हैं, क्योंकि इतनी ज़्यादा सनलाइट नहीं होती है समर में, तो हम ये कहते हैं कि अर्ली मॉर्निंग दें या शाम को दें। तो पानी का जो टाइमिंग है वो आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। जैसे अभी इस समय जैसे दस बज रहे हैं या नौ दस बज रहे हैं तो अभी आप पानी दे सकते हैं। अर्ली मॉर्निंग ऐसा नहीं है कि अब देने की ज़रूरत है। तो देखिए जैसे ये मेरा प्लांट अभी इसमें कोई ग्रोथ नहीं हो रही, तो एक वीक से ज़्यादा मुझे हो चुका है, तब भी मैंने इसे पानी नहीं दिया। मेन सबसे बड़ा यही रीज़न होता है, जैसे जैसे प्लांट अपनी ग्रोथ करता है तो उसे उतनी ज़्यादा वाटर की ज़रूरत होती है। तो अब जब ये रेस्ट में है तो इन्हें पानी की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, तो हमें पानी का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। देखिए बार बार मैं इस चीज़ को इसीलिए रिपीट कर रही हूँ, हमारे जो fruitplant हैं इसी वजह से मर सकते हैं कि हम उन्हें ओवर वाटरिंग कर देते हैं। और आप अपने पॉट का जो है ड्रेनेज सिस्टम बेस्ट रखिए। देखिए अब जैसे ये मेरा प्लांट है, अब बारिश आएगी, हम उसे तो नहीं रोक सकते। देखिए अब इतने सारे मेरे पास देखिए ट्वेंटी एट से ज़्यादा जो fruitplant है उन्हें मैं अंदर तो नहीं सबको शिफ्ट कर सकती हूँ, तो ये हमारे यहीं पर रहेंगे। तो मैं एक छोटा सा आपके साथ टिप्स का मैंने वीडियो भी डाला हुआ है, वो मैं आप इस बार एक बार फिर से इस वीडियो में रिपीट कर दूँगी, क्योंकि देखिए पॉट का ड्रेनेज सिस्टम बेस्ट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपका सारा पानी ड्रेन आउट होकर निकल जाएगा बाहर। देखिए ये एक नेचुरल प्रोसेस है कि बारिश का होना और विंटर में होना, ये सारी चीज़ें, तो ये इसलिए पानी इस तरीके का आता है तो घबराने की ज़रूरत नहीं, पानी हमारा ड्रेन आउट हो जाएगा। हमें ज़्यादा वाटरिंग नहीं करनी है, इस चीज़ का ध्यान रखना है कि ये नहीं। और एक अपना सॉइल का मिक्सचर देखिए मैंने वीडियो शेयर किए हुए हैं कि जब हम गमले में कोई fruitplant को लगाते हैं तो उनका सॉइल मिक्सचर आप जो है बेस्ट बनाइए, ताकि अगर सॉइल मिक्सचर आपका बेस्ट है, पॉट का ड्रेनेज सिस्टम बेस्ट है, कोई आपके प्लांट को रूट रॉट की प्रॉब्लम नहीं होगी, फंगल इन्फेक्शन का चांसेस बहुत कम होंगे।
देखिए फ्रेंड्स, ये जैसे मेरा बेर का प्लांट है तो बेर में अब इस समय फ्रूटिंग हो रही है, तो अब हमें क्या होगा कि इस प्लांट को पानी का ध्यान रखना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि हमारा पॉट बिल्कुल सूख जाए तो हमारे फ्रूट भी ये सूख कर गिर जाएंगे, क्योंकि इन्हें पानी प्रोवाइड करना आपको ज़रूरी है। तो सॉइल को बिल्कुल सूखने हमें नहीं देना है। जब भी हमारा कोई भी अमरूद का, जैसे लोगों के जनरली अमरूद पर फ्रूट ला रहे हैं इस समय, बेर पर फ्रूटिंग हो रही है, अनार पर फ्रूटिंग हो रही है, जिन जिन फ्रूट्स पर आपके फ्रूटिंग हो रही है उन्हें पानी अच्छे से प्रोवाइड कराइए। सौगी बिल्कुल नहीं करना है, लेकिन ये भी नहीं है कि आप उस सॉइल को सूखने देंगे तो फ्रूट्स आपके झड़कर गिर जाएंगे। तो ये चीज़ भी आपको इम्पोर्टेंट ध्यान रखना है। देखिए अभी तो मेरे आजकल एप्पल बेर में फ्रूटिंग हो रही है, मैंगो में हो रही है और अनार में मैं हार्वेस्टिंग कर चुकी हूँ, क्योंकि मेरा बहुत छोटा प्लांट है तो उसमें मैंने कम ही फ्रूट्स उस पर लगने दिए थे। और देखिए फ्रेंड्स, ये जैसा मेरा जामुन का प्लांट है, आप देख रहे होंगे कि जो मेरा प्लांट अभी बिल्कुल इस तरीके से अपनी सारी लीव्स इसने जो है गिरा दी हैं। तो मुझे कम से कम पंद्रह दिन हो चुके हैं मैंने इसे पानी नहीं दिया है। जब इसमें लीव्स ही नहीं है तो देखिए पानी की भी कम ज़रूरत है। अगर इस स्टेज पर आपने इसे ज़्यादा पानी प्रोवाइड करा दिया तो आपका प्लांट ख़राब होगा। इसलिए मैं देखिए हमेशा बस इस चीज़ का ध्यान रखती हूँ, इसलिए कोशिश मैं यही करती हूँ कि अपने घर में पानी मैं ही दूँ, क्योंकि जनरली जब मैं किसी को भी बोल देती हूँ कि चलो आज जाके पानी दे दो, तो वो यही गलती करते हैं कि पानी एक प्लांट को देंगे तो मोस्टली सभी प्लांट्स को जो पानी दे देते हैं, तो वहाँ जो है हमारी गड़बड़ी हो जाती है। तो इसलिए इस प्लांट को पानी अपने अकॉर्डिंग ही दीजिए जितनी रिक्वायरमेंट हो प्लांट की। देखिए फ्रेंड्स, अक्सर ये भी एक प्रॉब्लम्स आती हैं कि जो हमारे फूल झड़ जाते हैं, फल झड़ जाते हैं, उनका एक मेन रीज़न ये भी है हम ओवर वाटरिंग करते हैं या लेस देन वाटरिंग करते हैं। देखिए इस फ्लावरिंग स्टेज पर है तो अगर आप ज़्यादा वाटरिंग कर देते हैं तो आपके फ्लावर्स झड़ जाते हैं और फ्रूट्स छोटे-छोटे बनने स्टार्ट हो गए हैं और आपने वहाँ पानी प्रोवाइड नहीं कराया तब भी आपके फ्रूट्स जो है गिर सकते हैं। यानी कि हमें सभी चीज़ों का स्पेशली ध्यान रखना पड़ेगा। और दूसरा ये कि अगर इस समय हम जब फर्टिलाइज़र अपने, देखिए मैंने जैसे कहा कि मैं लिक्विड फर्टिलाइज़र विंटर में ज़्यादा यूज़ करती हूँ, समर में भी काफ़ी यूज़ करती हूँ, बट विंटर में जैसे मस्टर्ड का है या जो हमारा वेस्ट डिकम्पोजन को यूज़ करती हूँ, तो देखिए जब अब मान के चलिए मेरी सॉइल में ऑलरेडी पानी है, इस समय मुझे फर्टिलाइज़र देने का मेरी टाइमिंग है और मैंने इस पानी, इसमें पानी दिया तो पहले ही ऑलरेडी इसमें पानी है, तो आपको अगर फर्टिलाइज़र देना है लिक्विड तो आप कोशिश कीजिए कि सॉइल थोड़ी सूखी हुई हो, उसके बाद आप इसे फर्टिलाइज़र प्रोवाइड करें तो तेज़ी से वो ऑब्जर्व कर लेगा और प्लांट की इससे अच्छी ग्रोथ होगी। देखिए मैं आज जो अपने गुलाब के प्लांट के पास बैठी हूँ तो बड़ी भीनी भीनी खुशबू आ रही है और देखिए बहुत खूबसूरत भी लग रहे हैं ये। तो मैं ये भी, अब देखिए किसी ने मुझसे प्रूनिंग के बारे में पूछा था तो मैंने प्रूनिंग के बारे में मैं बता देती हूँ कि जो FRUIT PLANT की प्रूनिंग करने का सही तरीका होता है, सही समय होता है, जैसे ही हम फ्रूटिंग ले लेते हैं, जैसे मान के चलिए मैंने इस प्लांट से फ्रूटिंग मेरी हो गई है कंप्लीट, उसके आफ्टर 15 डेज़ जो है आप प्रूनिंग कर सकते हैं। देखिए जो कई लोग मुझे कमेंट्स करते हैं, बट वही होता है कि कमेंट बॉक्स में पूरा आंसर लिखना पॉसिबिलिटी नहीं होती, इसलिए मेरे से किसी ने क्वेश्चन पूछा था उसका आंसर मैं दे रही हूँ। और देखिए ये तो रीज़न हुआ कि हम इस तरीके एक मेन है कि जैसे आपकी फ्रूटिंग हो जाती है 15 डेज़ आप बात प्रूनिंग कर सकते हैं। बट लेकिन अगर जैसे अब ये बहुत ज़्यादा विंटर का टाइम है तब हम प्रूनिंग नहीं करते हैं, क्योंकि हमारे प्लांट की ग्रोथ स्टार्ट होने में फिर थोड़ा सा टाइम लगता है और ज़्यादा तेज़ गर्मी में भी हमें प्रूनिंग से बचना चाहिए। तो मुझे उम्मीद है कि जिसने क्वेश्चन पूछा था उसका आंसर उसे मिल गया होगा। तो पानी का प्लीज़ स्पेशल अपने FRUIT PLANT को ध्यान रखिए, सालों साल आपके साथ ये चलते रहेंगे। और देखिए, हाँ, मैंने भी आपसे बोला था कि मैं बताऊंगी आपको कि अगर बारिश के दिनों में अचानक आपके यहाँ पानी भर गया, देखिए होता है कि जब विंटर में बारिश होती है ना, वो फिर उसका एक तो धूप नहीं होती है तो सूखने की भी दिक्कत होती है। तो आप एक स्टिक लीजिए, मैंने एक वीडियो शेयर किया है, आप प्लीज़ उसे देखिए, बहुत अगर आप गार्डनिंग के शौकीन हैं तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। एक इस तरीके की स्टिक लीजिए और 3-4 बार इसे अपने इसमें डिग कर दीजिए, तो क्या होगा, सारा वाटर जो है अपने आप ड्रेन आउट हो जाएगा। या फिर थोड़ा सा पॉट को ऐसे ऊंचा कीजिए, इसके नीचे एक ठिकरी लगा दीजिए, तो पूरा का पूरा पानी आपका बाहर हो जाएगा। देखिए अगर इस वीडियो से मुझे उम्मीद है कि आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी और आप वाटरिंग का स्पेशल ध्यान रखिए और अपने FRUIT PLANTS का गमले में मज़ा लीजिए। Thank you.